Hello everyone, so welcome to Jaidev classes for JRF in political science. आज की class में हम करेंगे Karl Popper को। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। Karl Popper अगर आप देखो तो इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक जो है, इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक का नाम क्या है? ओपन सोसाइटी, है ना। तो इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक का नाम है open society and its enemies. तो ये इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, 1945 की ये बुक है, तो ध्यान रखिएगा। तो कॉल Karl Popper अगर आप देखो तो ये इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। साथ ही Karl Popper जो है तो वो क्या करते हैं, Karl Popper ने क्रिटिक किया है ना। तो Karl Popper ने ओपन सोसाइटीज का एनिमी किस किस को कहा है? तो ओपन सोसाइटी का एनिमी वो बेसिकली तीन लोगों को बोलते हैं, तो ये ध्यान रखना, ये पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। एक तो प्लेटो, प्लेटो को आप सबको पता ही है Karl Popper ने क्रिटिक किया था। दूसरे कहते हैं हीगल को, ठीक है, हीगल को भी इन्होंने क्या बताया, हीगल को भी इन्होंने ओपन सोसाइटी का एनिमी बोला। और तीसरा बताया कार्ल मार्क्स को। तो ये का प्लेटो, हीगल और कार्ल मार्क्स को क्या करते हैं, ओपन सोसाइटी का एनिमी कंसिडर्ड करते हैं। उसके बाद अगर आप देखो तो इन्होंने बेसिकली जो Karl Popper थे ना, तो Karl Popper ने विचारधाराएं बोली कि केवल सिर्फ तानाशाही में ही पाई जाती हैं। इनका, इनके अकॉर्डिंग इनका पता है क्या मानना था कि जो आइडियोलॉजीज होती हैं वो बेसिकली कहाँ पर पाई जाती हैं, जहाँ पर तानाशाही समाज होता है वहां पर, क्योंकि वहां पर सभी मनुष्य एक ही सांचे में ढालने की कोशिश की जाती है। वहां पर लोगों के पास राइट तो होते नहीं है, वहां पर लोगों के पास सिर्फ क्या होती हैं, ड्यूटीज होती हैं, होती हैं। तो ओपन सोसाइटी में विचारधारा को कोई स्थान नहीं होता, क्योंकि वहां आलोचना या बदलाव की स्वतंत्रता, यहाँ पर अगर आप देखो तो बदलाव की स्वतंत्रता अगर आप देखो तो यहाँ पर ओपन सोसाइटी जो मुक्त समाज है वहां पर विचारधारा का कोई स्थान होगा नहीं होगा। लेकिन जो जैसे अगर मान लो विचारधारा कहाँ पाई जाएगी, उन्होंने क्या बोला, विचारधारा वहां पाई जाएगी, ऐसे तानाशाही समाज में पाई जाएगी जहां पर सभी लोगों को एक ही ढांचे में ढालने की कोशिश की जाएगी। तो अगर मान लो अगर मैं बोलूं कि Karl Popper की ओपन सोसाइटी में आइडियोलॉजी पाई जाएगी, नहीं, कैसे नहीं पाई जाएगी ना, क्योंकि वो कहते हैं कि भाई ओपन सोसाइटी में क्या होगा, ओपन सोसाइटी में विचारधारा का कोई स्थान नहीं होगा, क्योंकि वहां पर आलोचना व बदलाव की स्वतंत्रता होती है। वहां पर आप किसी को भी क्रिटिक कर सकते हो, आप वहां पर अगर आप किसी चीज में बदलाव चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो Karl Popper अगर आप देखो, इन्होंने ना काफी इंपॉर्टेंट इनका एक सिद्धांत है, उसे लिख लो, ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्या पता आपके पेपर में आ जाए, ठीक है। जितना भी इंपॉर्टेंट है मैं आप लोगों को सब सारी चीजें करा रही हूँ। तो इनका एक इंपॉर्टेंट सिद्धांत है जिसको बोलते हैं उत्तरोत्तर परिवर्तन का सिद्धांत।
क्या बोलते हैं? उत्तरोत्तर परिवर्तन का सिद्धांत, ठीक है। तो इसके अंदर या फिर इन्हें खंडस निर्माण भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खंडस, खंडस निर्माण। इंग्लिश में बोलते हैं इसको पीस मील इंजीनियरिंग। क्या बोलते हैं? इंग्लिश में लिख लेना सारे बच्चे, पीस मील इंजीनियरिंग, ठीक है। तो पीस मील इंजीनियरिंग बोलते हैं, यानी व्यवस्था में परिवर्तन। जैसा कि मार्क्स ने कहा था कि क्रांति हो, है ना, क्रांति हो सही नहीं, बल्कि धीरे धीरे परिवर्तन को आगे बढ़ाया जाए ताकि कमी रह जाए तो आसानी से सुधार किया जा सके, है ना। यानी कि इसमें अगर आप देखो तो ये जो बोलते हैं पीस मिल इंजीनियरिंग, यानी व्यवस्था में परिवर्तन, इसका मतलब होता है व्यवस्था में परिवर्तन, यानी चेंज करना, किसी भी सिस्टम में चेंज लाना, ठीक है। और इन्होंने देखो, जैसे कि आप देखोगे मार्क्स ने बोला था, मार्क्स ने क्या कहा था, क्रांति, क्रांति हो, है ना, क्रांति हो सही नहीं, बल्कि धीरे धीरे परिवर्तन को आगे बढ़ा जाए ताकि कभी आ, कभी कमी रह जाए तो हम उसमें क्या कर पाएंगे, सुधार कर पाएंगे। इसी तरह से अगर आप देखो तो हन्ना आर्डेंट आती हैं। क्या आती हैं? हन्ना आर्डेंट। अब हन्ना आर्डेंट की अगर हम बात करें तो इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको पता ही है, द ओरिजिन ऑफ टोटलिज्म। इनकी बुक का नाम क्या है? द ओरिजिन ऑफ टोटलिटेनिज्म, ठीक है। तो ये 1951 की है, है ना। और इसके अंदर इन्होंने क्या बताया? इसके अंदर इन्होंने सर्वाधिकारवाद पर अपनी दो विशेषताओं के कारण समाज पर संपूर्ण स्थापित करता है। तो उन्होंने बोला कि भैया दो, दो वजह से कोई भी किसी पर डोमिनेंस करता है। अगर मान लो उसके पास ये दो चीजें हैं ना, तो वो उस पर अपना वर्चस्व कर लेगा। पहला क्या? विचारधारा। पहला उन्होंने विचारधारा बताई कि हाँ भाई विचारधारा होनी चाहिए। विचारधारा से आप क्या कर पाओगे? मस्तिष्क पर कंट्रोल कर लोगे, मस्तिष्क पर नियंत्रण कर लोगे। पहला उन्होंने आइडियोलॉजी बताया। क्या बताया? आइडियोलॉजी। तो आइडियोलॉजी से आप क्या करोगे? दूसरे पर कंट्रोल करोगे। और सेकंड क्या बताया? आतंक। आतंक को क्या बोलते हैं? टेरर। किसी को डरा धमका के भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। इसी के साथ साथ अगर हम लोग देखें तो मैं आप लोगों को इसी वीडियो में ही फ्रांसिस Fukuyama का बता देती हूँ। फ्रांसिस फुकोमा, Fukuyama का आपको याद होगा एंड ऑफ हिस्ट्री। आप जहां पर भी ये टर्म देखते हो आप तुरंत आंसर कर देते हो Fukuyama, है ना, Fukuyama कर देते हो। तो फ्रांसीसी फुकोमा, Fukuyama जो थे बेसिकली, तो Fukuyama ने क्या किया था? Fukuyama ने इस शब्द को गढ़ा था। किस शब्द को? द एंड ऑफ हिस्ट्री को। तो एंड ऑफ हिस्ट्री को इन्होंने गढ़ा था, इसको कॉइन किया था, ठीक है। और ये कहाँ के थे? यूएसए के थे, है ना। कहाँ के थे? यूएसए के। तो इन्होंने Fukuyama का ना एक एक लेख था, इस, इस लेख का नाम था ना ये एंड ऑफ हिस्ट्री। तो ये कब का था बच्चों? 1989 का, उन्नीस सौ उनासी का। तो इसमें उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट मैगजीन में लिखा था इसको, मतलब एक आर्टिकल था ये नेशनल, उस मैगजीन का नाम था नेशनल इंटरेस्ट मैगजीन, इंटरेस्ट मैगजीन, ठीक है। तो इस मैगजीन में इसे लिखा गया था। और Fukuyama की जो बुक का पूरा नाम अगर आप देखो तो ये जो पहले तो इसे आर्टिकल के तौर पर लिखा, बाद में इन्होंने और इसे विस्तारित किया, तो इनकी बुक का नाम था the end of history, the end of history and last man, ठीक है। तो ये बुक जो है वो है 1992 की। कब की है? जो इनका एंड ऑफ हिस्ट्री जो इन्होंने टर्म को कॉइन किया था ना, तो ये 1989 में किया था। इन्होंने आर्टिकल छापा था नेशनल इंटरेस्ट मैगजीन में, लेकिन उसके बाद इसको और ज़्यादा एक्सपेंड किया और end of history and last man उन्होंने बुक लिखी। तो इसके अंदर उन्होंने क्या लिखा था, ये सबसे इंपॉर्टेंट थीम होता है, है ना। इसमें लिख लेना, उदारवाद, उदारवाद की विजय इतिहास के उस लंबे संघर्ष का अंत है जो इसके विकास में बाधक था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, उदारवाद की विजय इतिहास के इस लंबे संघर्ष का अंत है जो इसके विकास में बाधक था, तो ये ध्यान रखना। अच्छा, आपको, आप लोगों को पता होगा Fukuyama को क्रिटिसाइज किया था। Fukuyama को क्रिटिसाइज कौन करते हैं भाई? Samuel Huntington. यस, ये ध्यान रखना, हंटिंगटन जो हमारे हंटिंगटन है ना, तो हंटिंगटन ने अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट एक बुक के अंदर जो इनका एक आर्टिकल था अ क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, याद है अ क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन। तो ये क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन अगर आप देखोगे 1993 का, तो इसको हम बोलते हैं सभ्यताओं का अंत। क्या बोलते हैं? सभ्यताओं का अंत। तो सभ्यताओं के अंत में इन्होंने इसके अंदर क्या किया, इनको क्रिटिसाइज किया। अब आप सोच रहे होंगे कि क्रिटिसाइज क्यों किया, तो इन्होंने लिखा कि भविष्य में संघर्ष जो है वो आर्थिक और राजनीतिक विचारधाराओं के बीच में नहीं बल्कि सांस्कृतिक विचारधाराओं के बीच में होगा। इन्होंने क्या लिखा, लिख दूं, लिख देती हूँ, ठीक है, आप लोग लिख लेना बच्चों। भविष्य में जो संघर्ष है ना, भविष्य में जो संघर्ष होगा वो आर्थिक राजनीतिक विचारधाराओं के बीच में नहीं बल्कि सांस्कृतिक विचारधाराओं के बीच होगा। ठीक है, जो गैर पश्चिमी सभ्यताएं हैं ना, जो गैर पश्चिमी सभ्यताएं हैं या आप बोल दो संस्कृतियां हैं, क्या है संस्कृतियां, वो क्या करेंगी, वो पश्चिमी संस्कृति को टक्कर देंगी। ठीक है, जो गैर पश्चिमी सभ्यताएं हैं वो पश्चिमी संस्कृति को टक्कर देंगी, टक्कर देंगी। तो ये ध्यान रखिएगा, तो ये ध्यान रखिएगा सारे बच्चे। तो हंटिंगटन पता है, हंटिंगटन एक चीज और आप लोग याद रखना, हंटिंगटन ने एशिया का, एशिया का जो मुस्लिम कल्चर है ना, एशिया का जो मुस्लिम कल्चर है उसको ये फायर ऑफ रिंग्स बोलते हैं, ध्यान रखना, आग का गोला। ठीक है, आग का गोला, fire of rings, R I N G S. ठीक है, तो ये ध्यान रखना। चलिए, thank you so much everyone, I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you and thanks for watching, bye bye to all, thank you.